हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। आज के इस वीडियो में हम यूपी टेट परीक्षा, जिसे हम उत्तर प्रदेश में होने वाली टेट परीक्षा के नाम से जानते हैं, जिसका नोटिफिकेशन हमारे सामने आ गया है और परीक्षा जो है ये 25 जुलाई को कंडक्ट होने वाली है। इसके एग्ज़ाम पैटर्न को डिटेल में डिस्कस करेंगे। यूपी टेट परीक्षा जो है ये दो अलग-अलग स्तर में कंडक्ट कराई जाती है। पहले वाले को हम पेपर वन, जिसे हम प्राथमिक टीचर यानी कि प्राइमरी टीचर के नाम से जानते हैं। इसके अलावा दूसरा होता है पेपर टू, जो कि जूनियर लेवल के लिए कंडक्ट कराया जाता है। इसमें कितने सब्जेक्ट पूछे जाते हैं और साथ ही साथ हमें किस तरीके से अपनी तैयारी शुरू करनी है, आज के इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करें। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं पेपर वन को, जो कि प्राथमिक टीचर यानी कि प्राइमरी टीचर के लिए कंडक्ट कराई जाने वाली परीक्षा है। इसके अंदर हमसे पांच अलग-अलग विषय पूछे जाते हैं। पहला विषय जो हमसे पूछा जाता है वो है बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, जिसको हम चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पैडागॉजी के नाम से भी जानते हैं, जिसके हमसे यहाँ पे तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके अलावा जो दूसरा विषय हमसे पूछा जाता है वो है यहाँ पे लैंग्वेज वन। लैंग्वेज वन जो है यहाँ पे हम लोगों को हिंदी सिलेक्ट करना कंपलसरी हो जाता है, जिसके हमसे यहाँ पे तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके अलावा अगर हम तीसरे विषय की बात करें तो यहाँ पे होता है लैंग्वेज टू, जिसमें हम लोगों को यहाँ पे चयन करना होता है एक भाषा का, जो कि हमें तीन अलग-अलग ऑप्शन दिए जाते हैं। पहला जो हमें ऑप्शन दिया जाता है वो है इंग्लिश का, दूसरा उर्दू और तीसरा संस्कृत। इन तीनों में से हम किसी एक लैंग्वेज को यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, जिसके हमसे यहाँ पे तीस प्रश्न यहाँ पे पूछे जाते हैं। तो इस हिसाब से हमसे सीडीपी के यहाँ पे तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके अलावा लैंग्वेज वन जो कि हिंदी होता है, इसके हमसे तीस प्रश्न यहाँ पे पूछे जाते हैं और साथ ही साथ लैंग्वेज टू जो कि हमें इंग्लिश, उर्दू या फिर संस्कृत में से कोई एक सब्जेक्ट यहाँ पे चूज़ करना होता है, एक लैंग्वेज यहाँ पे चूज़ करना होता है, जिसके हमसे यहाँ पे तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर हम चौथे विषय की बात करें तो यहाँ पे गणित जो है, मैथमेटिक्स जो है, यहाँ पे कंपलसरी सब्जेक्ट बन जाता है, जिसके हमसे यहाँ पे तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। और पांचवा और आखिरी विषय जो हमसे यहाँ पे पूछा जाता है ये है ईवीएस, जिसको हम पर्यावरण अध्ययन के नाम से जानते हैं, जिसके हमसे यहाँ पे तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। इस हिसाब से प्राथमिक टीचर यानी कि प्राइमरी टीचर के लिए कंडक्ट कराई जाने वाली इस परीक्षा में, जो कि पेपर वन की परीक्षा है, इसमें हमसे एक सौ पचास प्रश्न यहाँ पे पूछे जाते हैं, जो कि एक सौ पचास अंकों की होती है, यानी कि एक क्वेश्चन यहाँ पे एक नंबर का होता है। और इस परीक्षा को पूरा करने के लिए हमें यहाँ पे एक सौ पचास मिनट का समय दिया जाता है, यानी कि अगर हम घंटों में देखें तो यहाँ पे हमें ढाई घंटे का समय इसमें मिलता है।
अभी हमने डिस्कस किया पेपर वन के बारे में। इसके अलावा अगर हम बात करें नेगेटिव मार्किंग की, तो इस परीक्षा के अंदर कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, यानी कि अगर आपका कोई एक प्रश्न सही है तो वहाँ पे आपको एक अंक मिलेगा, पर अगर आपने कोई प्रश्न वहाँ पे छोड़ दिया या फिर कोई प्रश्न आपका गलत है तो उसके लिए कोई भी आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। अभी हमने डिस्कस किया पेपर वन के बारे में, अब हम डिस्कस करेंगे पेपर टू के बारे में, जो कि जूनियर लेवल पे कंडक्ट होने वाली परीक्षा है। अब चलिए हम जरा डिस्कस करते हैं पेपर टू के बारे में। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ हमसे चार अलग-अलग सब्जेक्ट पूछे जाते हैं। देखिए पेपर वन के अंदर हमसे यहाँ पे पांच सब्जेक्ट पूछे जाते हैं, जबकि पेपर टू के अंदर हम लोगों से यहाँ पे चार सब्जेक्ट पूछे जाते हैं। पहला जो विषय है ये यहाँ पे बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र का रहता है, जिसे हम चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पैडागॉजी के नाम से जानते हैं, जिसके हमसे यहाँ पे तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके अलावा दूसरा जो सब्जेक्ट है यहाँ पे, ये हमारा होता है लैंग्वेज वन, जो कि हमारा यहाँ पे हिंदी कंपलसरी होता है, जिसके हमसे यहाँ पे तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। ये हमारा पेपर वन और पेपर टू में सेम पैटर्न चलता है। इसके अलावा अगर हम लैंग्वेज टू की बात करें, लैंग्वेज टू में फिर से हमें यहाँ पे चॉइस दे दी जाती है इंग्लिश, उर्दू और संस्कृत के बीच में कि हम इसमें से एक लैंग्वेज यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे इसके भी हमसे तीस प्रश्न पूछे जाते हैं। अगर हम चौथे विषय की बात करें तो यहाँ पे हम लोगों को एक ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट करना होता है। ये हमें फॉर्म फिल करते हुए सिलेक्ट करना होता है हमारे ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट के अनुसार। अगर हम बीए या फिर बीकॉम के स्टूडेंट रहें, यानी कि कॉमर्स या फिर आप कह लीजिए आर्ट्स के स्टूडेंट रहें, तो हम यहाँ पे सामाजिक विज्ञान यानी कि सोशल साइंस को यहाँ पे फिल करेंगे, जिसके हमसे यहाँ पे साठ प्रश्न पूछे जाते हैं। इसके अलावा अगर आपने ग्रेजुएशन जो है ये साइंस स्ट्रीम से की है तो आपको यहाँ पे मैथमेटिक्स यानी कि गणित और विज्ञान यानी कि साइंस को चूज़ करना होगा, जिसके यहाँ पे आपसे तीस तीस प्रश्न पूछे जाएंगे। इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये पूरा जो सेक्शन है, ये जो फोर्थ सेक्शन है, ये हमसे यहाँ पे साठ अंकों का पूछा जाता है। इस हिसाब से पेपर टू जो है ये भी हमसे एक सौ पचास अंकों का पूछा जाता है, जिसको करने के लिए हमें एक सौ पचास मिनट का समय दिया जाता है। अगर आप यूपीटेट परीक्षा को पहली बार दे रहे हैं तो आप सबसे पहले क्या करिए, सबसे पहले प्रीवियस ईयर पेपर को आप निकालिए और उन पेपर को सॉल्व करना स्टार्ट करिए। इससे आपको पता चलेगा कि पेपर का लेवल क्या है और साथ ही साथ आपको अपनी प्रिपरेशन कहाँ से शुरू करनी है। इसके अलावा आप इसके बाद क्या करिए, इसके बाद आप यहाँ पे सिलेबस को डाउनलोड कीजिए। देखिए सिलेबस को डाउनलोड करने का ये फ़ायदा होता है कि हम लोगों को पता चल जाता है कि हम लोगों को एग्जैक्टली क्या चीज़ें पढ़नी है और क्या चीज़ें हमें स्किप करनी है।
इसके अलावा आप पेपर वन और पेपर टू जो भी आप यहाँ पे फॉर्म फिल कर रहे हैं, इसके अनुसार आप अपनी तैयारी करिए। पेपर वन जो होता है ये प्राइमरी टीचर के लिए होता है, यानी कि क्लास फर्स्ट से लेकर क्लास फिफ्थ तक के लिए होता है, जबकि पेपर टू जो होता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास एट तक के लिए होता है। तो इस लेवल की आपको यहाँ पे मैथमेटिक्स और साथ ही साथ सोशल साइंस को अच्छी तरीके से तैयार करना है, क्योंकि ये पूरा सेक्शन यहाँ पे साठ अंकों का है। इसके अलावा आप जिसमें मैक्सिमम यहाँ पे स्कोर कर सकते हो वो होता है बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र यानी कि सीडीपी, जो कि हम लोगों से एक अच्छे लेवल की पूछी जाती है, जिसके तीस तीस प्रश्न हमसे पूछे जाते हैं और इस सेक्शन में आप तीस में से तीस यहाँ पे स्कोर कर सकते हो, जिसके लिए आप सबसे पहले प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करिए, उसके बाद आप सिलेबस को डाउनलोड करिए, फिर अपनी तैयारी यहाँ पे शुरू करिए। हम लोगों के पास अभी अच्छा खासा समय है। पेपर जो है ये 25 जुलाई को कंडक्ट होने वाला है, जब तक आप अच्छी तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.